हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। विद्युत वितरण निगम जोधपुर द्वारा पाली शहर में इन दिनों जिस तरह से उपभोक्ताओं को भारी राशि के साथ बिजली के बिल थमाए जा रहे हैं, उसको लेकर एक बार जहां उपभोक्ताओं में आक्रोश पैदा हुआ है, वहीं दूसरी ओर बिलों को देखकर इन लोगों के होश उड़ गए हैं। हालात इतने बुरे हैं कि कई बार अपने अपने क्षेत्र के बिजली के केंद्रों पर चक्कर काटने के बावजूद इन उपभोक्ताओं के बिलों को ठीक नहीं किया जा रहा। उसको लेकर आज इन लोगों ने अपने मोहल्ले में बिजली विभाग के खिलाफ आक्रोश व्यक्त करते हुए प्रदर्शन भी किया। पाली शहर के गोल नीमबड़ा मोहल्ले में लोगों ने आरोप लगाया कि पहले उन लोगों के 2 महीने के बिजली के बिल 1500 से 2000 के बीच आया करते थे, लेकिन जब से नया मीटर लगाकर महीने के बिजली के बिल शुरू किए हैं तब से ये बिल दुगनी राशि के आने लगे हैं। इन लोगों ने बताया कि जिन घरों में एसी, टीवी और फ्रिज तक नहीं है, उन घरों में बिजली का बिल 8 से 9 हजार रुपए तक आ रहा है। इन लोगों ने साफ कहा है कि जब तक विभाग इन बिलों को ठीक नहीं करता, ये बिल जमा नहीं करवाएंगे।
कितना बिल आया आपके?
9,000।
पहले कितना आता था?
पहले 6,000 या 5,000 आते 2 महीने के, अब एक महीने का 9,000 आया।
कारण क्या इसका?
अब मेरे को क्या मालूम है, तो पढ़ी लिखी हूँ नहीं। मेरे को तो बिल आता है, बच्चे नौकरी पर जाते आते हैं, जब उनको देते हैं तब कहते इतना कैसे आया।
शिकायत की कहीं आपने?
अब शिकायत किसको करें, बच्चे नौकरी में आते जाते हैं।
पाली जिले से JAGRUK TV की रिपोर्ट।